एचपीवी वायरस, सर्वाइकल कैंसर और अन्य कैंसर की रोकथाम के लिए सीरम इंस्टीट्यूट पुणे में वैक्सीन तैयार हो चुकी है। इस प्रभावी वैक्सीन को ग्रामीण इलाकों में लड़कियों को मुफ्त में उपलब्ध कराने के लिए एनसीपी के युवा नेता जिला परिषद सदस्य सलिल देशमुख ने पहल की है और nagpur के विवेका अस्पताल में काटोल नरखेड़ की हजार लड़कियों को यह टीका लगाया गया।
हालांकि बाजार में इस वैक्सीन की कीमत 6000 है, लेकिन खास बात यह है कि इसे सलिल देशमुख स्वास्थ्य वृक्ष फाउंडेशन और विवेका हॉस्पिटल के माध्यम से मुफ्त में दिया गया, जिसमें आदित्य बिरला ग्रुप ने भी मदद की। एचपीवी यह टीका डिम्ब ग्रंथि के कैंसर के खतरे को 90% तक कम कर देता है। कम उम्र में डिम्ब ग्रंथि कैंसर का टीकाकरण प्रभावी है और डिम्ब ग्रंथि के कैंसर को रोका जा सकता है, इसलिए यह केवल किशोर लड़कियों को दिया जाता है। आमतौर पर 9 से 20 वर्ष की आयु की लड़कियां टीका प्राप्त करने के लिए पात्र होती है। यह टीका डिम्ब ग्रंथि के कैंसर के साथ-साथ मुंह, गले, मस्तिष्क और गर्दन के कैंसर को भी रोक सकता है। पुणे के मशहूर सीरम इंस्टीट्यूट ने इस वैक्सीन को विकसित किया है और बाजार में इसकी कीमत 6000 रुपए है। सलिल देशमुख ने यह सुनिश्चित करने के लिए प्रयास शुरू किए कि ग्रामीण इलाकों में लड़कियों को यह टीका मुफ्त मिले। इसके लिए उन्होंने हेल्थ ट्री फाउंडेशन के डॉक्टर दीपिका चंडो की मदद ली गई। आदित्य बिरला ग्रुप ने भी 1000 वैक्सीन उपलब्ध कराने की पहल की। इतनी बड़ी मात्रा में वैक्सीन लगाने के लिए एक बड़े अस्पताल की जरूरत थी और इसके लिए विवेका हॉस्पिटल ने पहल की। उन्होंने अपने अस्पताल में सभी टीकाकरण निःशुल्क किए हैं। इन लड़कियों को काटोल और नरखेड़ से विशेष बस की व्यवस्था करके nagpur के विवेका अस्पताल में लाया गया। टीकाकरण के बाद सलिल देशमुख ने उनके भोजन की भी व्यवस्था की। एचपीवी आदित्य बिरला ग्रुप द्वारा अपने सीएसआर में 60 लाख का टीका फंड से खरीदा गया। सलिल देशमुख ने ये भी कहा कि यही वजह है कि इतने बड़े पैमाने पर टीकाकरण हो सका। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।